लॉ ग्रेजुएट्स के लिए एक शानदार लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी निकल के आई है Indian Oil कॉर्पोरेशन की तरफ से। देखिए, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं, लॉ ग्रेजुएट हैं और आप लीगल डिपार्टमेंट में काम करना चाहते हैं, Law Officer के पोस्ट पे काम करना चाहते हैं, तो ये एक शानदार अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। और यहाँ पे आपको जो है Indian Oil के साथ में जो है Indian Oil Corporation Limited के अंतर्गत आपको काम करने का मौका मिल रहा है। अगर आपकी सिलेक्शन इस पोस्ट के लिए होती है तो आपको अप्रॉक्स सत्रह लाख रुपए का पर एनम आपका जो है ग्रॉस सैलरी मिलने वाली है। तो शानदार अपॉर्चुनिटी है। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं कैसे आपको अप्लाई करनी है इस पोस्ट के लिए, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे मांगी गई है और कौन इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इसमें हमने जो पूरा डिटेल्स में बताया है, एक एक चीज़ बताया है कि कैसे आपको अप्लाई करनी है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे रखी गई है, आपकी सिलेक्शन क्या होगी, सिलेक्शन की प्रोसीजर क्या है, तो ये सब कुछ हमने इस वीडियो में कवर किया है। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। इससे पहले कि हम इस वीडियो की शुरुआत करें और आपको इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दें, अगर आप एक लॉ स्टूडेंट हैं, लॉ ग्रेजुएट हैं या एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर करें चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आपसे कोई भी लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी मिस ना हो। देखिए, हम इस चैनल पे नए नए लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी को लेकर के आते रहते हैं, तो आपसे कोई भी लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में तलाश कर रहे हैं तो आपको इस चैनल के साथ में जुड़े रहना चाहिए। आइए शुरुआत करते हैं। अभी आप आपके स्क्रीन पे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे जो है Indian Oil Corporation Limited यानी कि IOCL की तरफ से जारी किया गया है। और यहाँ पे देखिए कि टोटल जो है बारह पोस्ट वैकेंसी जारी किया गया है Law Officer की पोस्ट है। देखिए, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो टोटल छः पोस्ट है, ई डब्ल्यू एस के लिए एक पोस्ट है और O B C N C L के लिए तीन पोस्ट है, एस सी और एस टी के लिए एक एक पोस्ट है, यानी कुल मिलाकर के टोटल जो है बारह पोस्ट यहाँ पे जारी किया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस पोस्ट के लिए कौन अप्लाई कर सकता है। तो आपको बता दें कि कोई भी इंडियन कैंडिडेट, जो कोई भी इंडियन नेशनल जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है अप्लाई तो कर सकता है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मेंशन करी गई है कि पीजी क्लैट 2024 का जो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई गई थी दिसंबर दो हज़ार तेईस में, उसमें आप अपीयर हुए होने चाहिए। अगर आप क्लैट 2024 का जो एग्जामिनेशन है उसे आपने दिया है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप जो है प्रीवियस क्लैट का एग्जामिनेशन दिया है और उसमें आपने जो अच्छा स्कोर किया है तब भी आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली मेंशन किया गया पीजी क्लैट 2024 का जो एग्जामिनेशन हुआ है उसमें आप अपीयर होने चाहिए। अब बात करते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है, तो आपको बता दें कि आपके पास लॉ की डिग्री होनी चाहिए और आपके पास फुल टाइम रेगुलर लॉ की डिग्री होनी चाहिए किसी भी कॉलेज या इंस्टीट्यूशन से जो कि बार काउंसिल से अप्रूव्ड हो। और आपके जो लॉ की डिग्री है वो चाहे आपने थ्री इयर्स का कोर्स किया हो या फाइव इयर्स का integrated एलएलबी जो कोर्स होता है वो किया हो, आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पे जो है मिनिमम परसेंटेज भी यहाँ पे दी गई है कि कितनी परसेंटेज आपकी कम से कम होनी चाहिए लॉ की डिग्री में, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। जैसे कि अगर आप general E W S O B C category के कैंडिडेट हैं तो आपके ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और एलएलबी में भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर आपने जो है फाइव इयर्स का integrated एलएलबी कोर्स किया है तो उसमें भी आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। उसी प्रकार अगर आप एस सी, एस टी या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो आपके फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अपर एज लिमिट की बात करें तो इस पोस्ट के लिए तीस साल जो है अपर एज लिमिट रखी गई है। एक्सपीरियंस की बात करें इस पोस्ट के लिए तो देखिए आपके पास जो है दो साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए, यानी कि Law Officer की पोस्ट के लिए जो कि ग्रेड ए का पोस्ट है। और इस पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम दो साल का जो है एक्सपीरियंस होना जरूरी है। आपका जो एक्सपीरियंस है किसी भी कोर्ट में हो सकती है, एज एन एडवोकेट हो सकती है, आप किसी लॉ फर्म में काम किए हो तभी चलेगी। आप जो है इंडिपेंडेंटली अपना वकालत किए हैं दो साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस, तभी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखने वाली चीज़ है, वो पीजी वाली जो क्लैट की एग्जामिनेशन थी उसको अगर वो आपका है तो आपके पास कम से कम दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने में आपका कोई भी चार्जेस यहाँ पे नहीं लग रहा है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करनी है वो भी हम आपको बता देते हैं। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ पर जो है ऊपर ही आपको एक लिंक मिलेगा इस नोटिफिकेशन का और उसके नीचे जो है अप्लाई का लिंक मिलेगा। डायरेक्टली आप वहाँ पर क्लिक करके इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जब आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपसे जो है एप्लीकेशन फॉर्म जब आप फिल करेंगे उस समय आपसे पीजी क्लैट 2024 का एडमिट कार्ड नंबर और एप्लीकेशन नंबर मांगा जा सकता है और डेट ऑफ बर्थ भी मांगा जा सकता है, तो उसे आप जो है पहले से निकाल कर रखेंगे। साथ में जो है अपना पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स और सिग्नेचर को पहले ही आप अपने मोबाइल में स्कैन करके रख लें या कंप्यूटर से आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें जो है पहले से ही अप्लाई करें, पहले से उसको स्कैन करके रख लें ताकि अप्लाई करने में आपको कोई दिक्कत ना हो और टाइम ज़्यादा ना लगे। सिलेक्शन कैसे होगी इस पोस्ट के लिए, तो आपको बता दें कि आपकी जो सिलेक्शन होगी यहाँ पे वो उसमें मेजर रोल प्ले करेगा जो आपका पीजी क्लैट 2024 का जो एग्जामिनेशन का मार्क्स है वो, उसके बाद जो है आपका जीडी यानी कि ग्रुप डिस्कशन, जीटी यानी कि ग्रुप टास्क और पीआई यानी कि पर्सनल इंटरव्यू होगा और इसके आधार पर आपका जो है मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। मेरिट लिस्ट की अगर हम इसकी बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वेटेज की बात करें मेरिट लिस्ट में तो आप यहाँ पे देखेंगे कि पीजी क्लैट 2024 का जो एग्जामिनेशन है उसमें जो आपकी मार्क्स आई होगी उसकी वेटेज यहाँ पे 85% रहने वाली है और ग्रुप टास्क और ग्रुप डिस्कशन का जो वेटेज है सिर्फ पाँच परसेंट है और पीआई यानी कि पर्सनल इंटरव्यू का जो यहाँ पे वेटेज है वो दस परसेंट है, यानी कि मेजर रोल आपका जो है प्ले कर रहा है पीजी क्लैट 2024 का जो एग्जामिनेशन है वो। इसी के आधार पे आपको जो है यहाँ पे आपकी सिलेक्शन की जाएगी और आपका जो merit list, final merit list जो है वो तैयार किया जाएगा। अब बात करें कि सैलरी आपको यहाँ पे कितनी मिलने वाली है इस पोस्ट के लिए, तो आपको बता दें कि ये जो है एक Law Officer की पोस्ट है जो कि अच्छी खासी पोस्ट है और यहाँ पे इनिशियल बेसिक सैलरी जो आपका है वो है पचास हज़ार रुपया। आपको बता दें कि पचास हज़ार से लेकर के एक लाख साठ हज़ार रुपये तक की सैलरी आपको यहाँ पे मिल सकती है और आपकी जो ग्रॉस सैलरी यहाँ पे रहने वाली है वो लगभग सत्रह लाख बत्तीस हज़ार रुपये जो है पर एनम रहने वाली है। तो बहुत ही शानदार अपॉर्चुनिटी है, अगर आप इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं तो आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई जरूर करनी चाहिए। और यहाँ पे आपको बता दें कि अप्लाई करने का जो लास्ट डेट यहाँ पे रखी गई है आठ अक्टूबर 2024 है, तो इस डेट से पहले पहले आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर देनी होगी। अगर आपका जो है कोई और क्यूरी है जो आप जानना चाहते हैं तो आप जो है इनके ईमेल पे डायरेक्टली आप संपर्क कर सकते हैं, इनका ईमेल एड्रेस भी यहाँ पे दिया हुआ है। अगर आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है, इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं, इंटरेस्टेड है, तो आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई जरूर करनी चाहिए। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया गया है, तो वहाँ पर क्लिक कीजिए और इस पोस्ट के लिए अप्लाई जरूर कीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। जल्द ही मिलते हैं एक और नई लीगल जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।